आज का वीडियो Square वर्ग पार्ट टू के लिए है। इससे पहले हमने Square का पार्ट वन पढ़ लिया है, जिसमें दो अंकों वाली संख्या का Square निकालना सीखा था। आज हम तीन अंकों वाली संख्या का Square निकालना सीखेंगे, जिसमें इस तरह के संख्या का Square निकालना सीखेंगे, जिसमें बड़ी से बड़ी संख्या का Square आप इस ट्रिक के ज़रिए आसानी से निकाल सकते हैं। अगर आपने Square का पार्ट वन वाला वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप देख सकते हैं। इन सब एग्जाम्पल्स के ज़रिए हम तीन डिजिट का Square निकालना सीखेंगे। सबसे पहला नंबर हम 108 लेते हैं। हमें 108 का Square निकालना है। सबसे पहले हम पीछे से दो डिजिट लेंगे, जैसे जीरो आठ, इसका हम Square निकालेंगे। जीरो को तो हम हटा देते हैं, हम आठ का Square निकालेंगे तो आठ का Square कितना होगा, चौंसठ। अब इसका सेकंड स्टेप क्या है, एक सौ आठ एक सौ से कितना ज़्यादा है, आठ ज़्यादा है, मतलब एक सौ आठ एक सौ के नज़दीक वाली संख्या है। इसमें हम एक सौ, दो सौ, तीन सौ इस तरह हम संख्या को कंपेयर करके Square निकालेंगे तीन डिजिट का। तो एक सौ आठ एक सौ के आसपास है, एक सौ आठ एक सौ से कितना ज़्यादा है, आठ ज़्यादा है। ऊपर हम आठ प्लस कर लेते हैं और नीचे आठ माइनस कर लेंगे। ये हमारा सेकंड स्टेप है। तो यहाँ हमने किया आठ प्लस किया ऊपर और आठ माइनस किया नीचे। अब इस आठ को इसमें एक बार जोड़ देंगे, एक सौ सोलह हो जाएगा, और इस आठ को एक बार इसमें माइनस कर देंगे तो एक सौ हो जाएगा, और नीचे हम डिवाइड करेंगे एक सौ से। में हमेशा हम एक सौ से ही डिवाइड करेंगे, संख्या ऊपर हम चाहे दो सौ से कंपेयर करें या फिर तीन सौ से कंपेयर करें। अब क्या है, इस एक सौ को इस एक सौ से कटा देंगे, बचा एक सौ सोलह, तो हमारा Square कितना हो जाएगा, एक सौ सोलह चौंसठ, ये हो जाएगा हमारा Square. अब एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, एक सौ पंद्रह। एक सौ पंद्रह का अगर हमें Square निकालना है तो सबसे पहला स्टेप क्या है, हम पीछे से दो संख्या का Square निकाल लेंगे। पंद्रह का Square कितना होता है, दो सौ पच्चीस। पंद्रह का Square निकाल के हम लिखेंगे दो सौ पच्चीस, पर यहाँ हमें दो संख्या ही लेना है। तो आगे चल के हम देखते हैं कि इस आगे वाले दो को हम क्या करेंगे। ये एक सौ से कितना ज़्यादा है, पंद्रह ज़्यादा है, तो हम पंद्रह प्लस कर लेंगे और पंद्रह माइनस कर लेंगे। अब क्या करेंगे, इसमें एक बार पंद्रह जोड़ेंगे और इसमें एक बार पंद्रह माइनस करेंगे। तो पंद्रह जोड़ेंगे तो यहाँ से आएगा एक सौ तीस और माइनस करेंगे तो यहाँ से आएगा एक सौ, और हमें बटा में क्या करना है, एक सौ। अब इस एक सौ से इस एक सौ को कटा देंगे, हमारे पास बचा एक सौ तीस। बाद पंद्रह का Square के बाद हमारे पास तीन संख्या आया था, तो हम दो संख्या को लेंगे और पहले वाली संख्या को इसमें हम ऐड कर देंगे। तो यहाँ से निकला हमारा 130 और ये दो एक सौ बत्तीस, तो ये हो जाएगा हमारा 115 का Square. अगली संख्या लेते हैं 506। सबसे पहले पीछे से दो डिजिट लेंगे, छः का Square छत्तीस, ऊपर प्लस सिक्स और नीचे माइनस सिक्स। अगर 506 में हम छः जोड़ते हैं तो हमें कितना मिलेगा? 512। अगर 506 से छः माइनस करते हैं तो यहाँ से निकलेगा 500 और नीचे हमें हमेशा 100 से डिवाइड करना है, ये यहाँ से कट जाएगा। तो 512 को अगर हम 5 से गुना करेंगे तो हमें, अगर 512 को 5 से गुना करेंगे तो हमें मिलेगा 2560 और ये 36 पहले से था, ये हो जाएगा हमारा 506 का Square. अब अगला नंबर लेते हैं चार सौ पंचानवे। इसे हम किससे कंपेयर करेंगे? 500 से। और यहाँ हम 500 के आसपास लेंगे। अगर हम इसे 400 के नज़दीक लेते हैं तो ये पंचानवे बहुत ही बड़ा अंक हो जाएगा। तो हम 500 के नज़दीक लेंगे तो ये 500 से कितना बड़ा है, ये 500 से कितना कम है, 5 कम है। ठीक है, तो हम इस 5 का Square निकालेंगे, कितना होगा? 25। इन सभी एग्जाम्पल्स में हम पीछे से दो अंक को इसलिए ले रहे थे कि हम उससे पहले वाले जिस संख्या से कंपेयर कर रहे थे उससे या तो ये छोटा था या उससे उतना बड़ा था। जैसे 115 को हम 15 से कंपेयर कर रहे थे तो यहाँ 15 बड़ा था तो हम 15 का Square ले रहे थे। 300 से कंपेयर हम 318 को कर रहे थे तो 18 बड़ा था तो 18 का Square ले रहे थे। यहाँ हम 500 से कंपेयर कर रहे हैं, ये 5 बड़ा है तो यहाँ प्लस पाँच, यहाँ माइनस पाँच, और इस 5 का Square कितना होता है? 25। तो प्लस पाँच करेंगे तो 500 आएगा और माइनस पाँच करेंगे तो 490 आएगा। इसे 100 से डिवाइड करेंगे, ये 490 इंटू फाइव हमें कितना मिलेगा? 2450। और ये 25 हमारा पहले से था, ये हो जाएगा हमारा चार सौ पंचानवे का Square. कुल मिला के आपको ये बात याद रखनी है कि पहला स्टेप में हम जिस नंबर से उसे कंपेयर कर रहे हैं वो उस नंबर से जितना ज़्यादा या जितना भी कम हो हम उसी संख्या का Square निकाल के लिखेंगे और उसके बाद ऊपर उतना ही प्लस करेंगे और नीचे उतना ही माइनस करेंगे। और।